आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो स्टूडेंट्स, आपसे पूछा गया है जब एक चाक को स्याही में डुबोया जाता है तो निम्नलिखित में से कौन सी परिघटनाएँ होती है? आपका ए ऑप्शन है रंगीन पदार्थ का अधिशोषण होता है, विलायक का अधिशोषण होता है, विलायक का अधिशोषण अवशोषण दोनों होता है या विलायक का अवशोषण होता है। यहाँ पर हमें बताना है अधिशोषण क्या है। यहाँ पर आपके पास अधिशोषण इन चारों ऑप्शन में आपको दिया गया है। तो यानी अधिशोषण को हम समझ लेते हैं। अधिशोषण हमारे पास क्या होता है, पदार्थ क्या होता है, पदार्थ केवल यदि पृष्ठ पर सांद्रित होता है एवं अधिशोषक की सतह से स्थूल में प्रवेश नहीं करता है, अधिशोषण कहलाता है। बात समझ में आई? यानी क्या है हमारा पदार्थ केवल यदि पृष्ठ पर सांद्रित होता है एवं अधिशोषण की सतह से स्थूल में प्रवेश नहीं करता है तो हमारा क्या कहलाता है, अधिशोषण कहलाता है। स्थूल का मतलब अंदर प्रवेश नहीं करता है। तो यानी स्थूल क्या होता है, यानी अंदर यदि आपका जो भी पदार्थ है यदि अंदर प्रवेश कर जाता है तो वो स्थूल में प्रवेश कर रहा है। किसमें प्रवेश कर रहा है, स्थूल में प्रवेश कर रहा है। अब आप समझिए कि आपका अवशोषण होता क्या है। अवशोषण में पदार्थ स्थूल में प्रवेश कर जाता है तो यह हमारा क्या कहलाता है, यह प्रक्रिया हमारी क्या कहलाती है, अवशोषण कहलाती है। क्या कहलाती है प्रक्रिया, अवशोषण कहलाती है। यानी आप दोबारा समझिए, यदि अवशोषण में यानी अवशोषण में हमारे पास क्या होता है, पदार्थ किसमें प्रवेश कर जाता है, स्थूल में प्रवेश कर जाता है, तो ये प्रक्रिया हमारी क्या कहलाती है, अवशोषण कहलाती है। तो यहाँ पर हम उदाहरण लेते हैं किसका, कि एक चाक को हम क्या करते हैं, स्याही में डुबोया जाता है। तो हम क्या करते हैं, ये हमारे पास क्या है, ये एक चौक है। क्या है ये हमारे पास, चाक है। अब इसको हमने किस में डुबो दिया, इस स्याही में डुबो दिया। इस स्याही में हम डुबोते हैं, स्याही के पात्र में, ये हमारे पास क्या है, यहाँ पर पात्र है। तो जैसे ही हम डुबेंगे तो इसके सरफेस पर जो कलर लग जाएगा हमारा, जो सरफेस पर रंग लग जाएगा, तो वो तो हमारा क्या कहलाएगा, अधिशोषण कहलाएगा।
यानी सरफेस के साथ साथ कलर अंदर की ओर चल जाए चौक के तो ये आपकी चौक है, यहाँ से उठाकर मैंने यहाँ पर बाहर निकाल कर रख दी। तो ये चौक में जो अंदर जो कलर चला गया, ये आपका क्या है? अवशोषण है। क्या है ये आपका? अवशोषण है। यानी आपका जो रंग है वो स्थूल में भी चला गया। अब जो सरफेस पे जो आपका रंग लग रहा है, यानी पृष्ठ पे लग रहा है, वो क्या है आपका? अधिशोषण है। क्या है आपका? अधिशोषण है। बात समझ में आ रही? ये आपका क्या कहलाएगा? अधिशोषण कहलाएगा। तो यहाँ से हमसे पूछा गया था कि एक चाक को स्याही में डुबोया जाता है, एक चाक को स्याही में डुबोया जाता है तो कौन सी परिघटना होती है? तो यहाँ पर अधिशोषण भी होता है हमारे साथ और अवशोषण भी हो होता है। तो रंगीन पदार्थ का क्या होता है यहाँ पर? अधिशोषण होता है। तो ये तो हमारा कथन, यानी ये हमारा ऑप्शन सही हुआ। अब क्या कहा गया है कि यहाँ पर विलायक का अवशोषण होता है, यानी क्या होता है यहाँ पर? विलायक का अवशोषण होता है, यानी कुछ कण अंदर चले जाते हैं विलायक के, यानी हमने किसमें डुबोया था इसको? विलायक में डुबोया था, यानी विलायक में ही तो विलय डुबोया है, यानी चौक को आप विलय मानते हो और उसको स्याही को आप विलायक मानते हो, तो हमने किसमें डुबोया था? विलायक में डुबोया था। तो यहाँ से आप कह सकते हो विलायक का क्या हो रहा है? अवशोषण हो रहा है। तो हम कह सकते हैं कि जो हमारी स्याही है वो किसके अंदर चली जाएगी? चौक के अंदर भी चली जाएगी, यानी विलायक के कुछ अणु कहाँ चले जाएंगे? चौक के अंदर चला जाएंगे, यानी स्थूल के अंदर चले जाएंगे। तो यहाँ से हम कह सकते हैं कि विलायक का अवशोषण भी होगा। जो यहाँ से हमारे आंसर आएंगे ए और डी दोनों आएंगे। क्या आएंगे? ए और डी दोनों आएंगे। तो यहाँ से हम कह सकते हैं कि हमारा अधिशोषण भी हो रहा है, अवशोषण भी हो रहा है, यानी रंगीन पदार्थ का हमारा अधिशोषण हो रहा है और विलायक के अणु का हमारा अवशोषण हो रहा है। तो हमारा ए और डी हमारा आंसर होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स 8400400400 पर।